हेलो फ्रेंड्स मैं हूं सयान और आप सब का फावर्ट करता हूं मेरे यूडिव चैनल के उपर आज की वीडियो में हम बनाने वाले हैं चीज टैंवेच जो बहुत ही अच्छा टेस्टी बुरिशल वरने वाला है तो सबसे पहले तो हमें ब्रेड कर लेनी है और इसके उपर साउस एक साथ बराऊंगा चीज बर्ट बनाना है तो आप इसको डलाने तो अपका चीज बर्ट रेडी होजाएगा मैंने हापी चीज सेंविच इसकी बनाया है क्योंकि ज्यादा चीज अच्छी नहीं लगती मेरेको तो चीज सेंविच ही पेटर लगता है तो सबसे पहले है अब सब्सक्राइब कर लिया अब इसके फथम डाल देंगे वेजिस मैंने यापे वेजिस टू ही लिये एक तो ओमिउन्स एंड टमेटो तो ये मैंको सिंपल वेजिस इसली ले एकाइब को ज्यादा चाहिए भी निफी और ज्यादा मेंको काटनी भी निफी निसी इत् weitवाला सेंडविच बनाने की शुची तो इसली इन दो चीज ले लेली इन अब लेना है मियोनीज sauce मियोनीज आप कुछ भी बोल सकते हैं इसको लेके हम जो डूसरे वाली ब्रेड है जो उपर साइड आएगी उसके उपर हमें अप्लाई करना है हमारे मियोनीज को तो दोनों ब्रेड के अप्लाई कर लेते हैं जली से और फिर बताता हूँ आपको क्या करना है को डूसरे और जो अप्रिदान मियोनीज को ओछाइड कर लिया है अब हमें क्यों करना है मियोनीज वाली साइड को उपर रखना है और फिर इंटidade को इसे विक कावर और तेन सेंविच को पैक कर देना है अब हमें ये सेंविच अल्मोस रेडी नहीं हुआ है अभी अभी नहीं हमें फ्राइपन में सेखना होगा तो आप डायरेक्ट इसे टोस्टर में डालके बटर लगा के भी ठेख सकते हैं दोनों साइट से बड़ी अफिक जाएगा एक साथ देकिन अगर वो नहीं है तो आप फ्राइपन का यूज कर सकते हैं वो कैसे अब वो है आपको बताने जा रहा हूं तो आपको लो टू मीडियम पे फ्लेम रखनी है और फ्राइपन को डख रख देना है अब यहां पे सेंटर के अंदर आपको डालना है इसके उपर अंदर बटर त बटर को मैंने थोड़ा सा फेला दिया है थाकि सब तरफ हो जाए और अगर अच्छे ते गरम उन दोगे तो आपका बटर अपने अपी सेल जाएगा अब आपको क्या करना है बटर डाल देना है बटर डालने के बाद आपको इसके ओपर रखना है सेंड़िच तो सेंड़ि के अंदर और फिर इसको पलट देना है और अब जो उपर जो मतलब यह जो सिग गये साइड उसके ओपर आपको डालनी होगी चीज बहुत सारी ताकि अच्छा लगे बिल्कुल टेस्टी सा और इसको मतलब थोड़ा सा मतलब ऐसे हिला दीजेगा और फिस को ढखकर आपको दाऊ जो कि पाँ इसको ठीर मिनिट्स का लिया घृट कता लां जFORE गये नहीं को दाऊंड इसको चूआ हो इक पलेट अदर प्लेट के इनदर में इसको निकाल लिया हे और वैसे तो मेरे पास वीजा कट था लेकिन फिलाल में ले नहीं रहा था इसलिए मैंने स्की कट लिय सो गाइज हमारा चीज सेंडविच रेडी हो चुका है आप इसे चीज बस परणाने के लिए इसमें बहुत सारी चीज डालिएगा तो हमने तो इसको बहुत ही मज़े से खाया आप भी इसे जरू क्राई कीजिएगा मुझे कमेंट सेक्शन में आपके मलब आपने बनाया तो आपको कैसा लगा वो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा अगर चैनल पे नहीं होता सब्सक्राइब कर लीजिए बैल उनिटिशन दबा के कोई भी नोडिफिक्रिशन और कोई भी रसीप में इसमत कीजिएगा तो मिलते हैं दूसरे वीडियो में और हां लाइक जरू कीजिएगा बाइबाई